नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा बारह दो अक्टूबर 2021 की जो QUIZ अभ्यास है उसका सॉल्यूशन यहाँ पर हम देखने वाले हैं। देखिए, इस QUIZ अभ्यास का जो पहला क्वेश्चन है वो है किसी भी समविभव पृष्ठ के किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर कितना होता है। देखिए, समविभव पृष्ठ यदि हम ये कंसीडर कर लें, ये हमारे पास में कोई समविभव पृष्ठ है, इस पर ये कोई बिंदु है ए, ये कोई बिंदु है बी, तो बिंदु ए का विभवांतर और बिंदु बी का जो विभव है दोनों समान होगा। समविभव पृष्ठ के ऊपर विभव समान होता है। हमने यहाँ पर दो बिंदु चूज कर लिए हैं ए और बी, तो बिंदु ए का विभव और बिंदु बी का विभव सेम होता है। तो यदि हम इन दोनों बिंदुओं के मध्य का विभवांतर की बात करें तो V B minus V A विभवांतर को इस तरीके से हम पुट करेंगे। तो विभवांतर क्या होगा, V B minus V A, तो वी बी और वी ए दोनों का मान समान है, तो वी ए, वी बी की जगह हम वी ए पुट कर सकते हैं, तो वी ए माइनस वी ए ये जीरो आ जाएगा। It means दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर सदैव शून्य होता है, तो इसमें ये सी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरा जो क्वेश्चन है वो क्या है कि किसी विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु का विद्युत विभव विद्युत विभव 200 वोल्ट है, तो एक इलेक्ट्रॉन को उस बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य। तो ये हमें V का मान दे रखा है 200 वोल्ट, V का मान कितना दे रखा है 200 वोल्ट, और हम यहाँ पर आवेश Q को लेकर जा रहे हैं। Q का जो मान है वो हमारे पास में है माइनस एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। देन हमें W ज्ञात करना है। देखिए विद्यार्थियों, W बराबर होता है Q into V। जो Q का मान है वो हमारे पास में है minus one point six into ten the power minus nineteen. V का मान यहाँ पर हमें दे रखा है 200। तो देखिए यहाँ से जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो माइनस में तीन पॉइंट दो गुणा दस की घात माइनस सत्रह जूल हमें प्राप्त हो जाएगा। दस की घात माइनस सत्रह जूल, ये इसका सॉल्यूशन होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें ये जो डी ऑप्शन है वो सही होगा, माइनस में तीन पॉइंट दो गुणा दस की घात माइनस सत्रह जूल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है तीसरा, किसी बिंदु आवेश से नियत दूरी पर विद्युत क्षेत्र का मान 50 वोल्ट प्रति मीटर तथा विभव का मान 300 वोल्ट है। तो हमें क्या पूछा है, उस नियत दूरी का मान क्या होगा। देखिए एक बार क्वेश्चन को एक बार समझ लीजिए। बिंदु आवेश के कारण से जो विद्युत विभव होता है, विद्युत विभव का फॉर्मूला होता है के क्यू बट्टे में आर, और बिंदु आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है के क्यू बट्टे में आर स्क्वायर. तो हमें इस आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, जबकि वी और ई ये दोनों हमें दे रखे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर यहाँ पर v बट्टे में v बट्टे में e फाइंड आउट कर लेता हूँ। V का मान हमारे पास में है के क्यू बट्टे में आर और ई का मान हमारे पास में है के क्यू बट्टे में आर स्क्वायर. तो देखो के क्यू से के क्यू कैंसिल हो गया, एक आर से एक आर कैंसिल हो गया, ये आर यहाँ पर हमारे पास में बट्टे से ऊपर चला जाएगा। तो आर बराबर आ गया वी बट्टे में ई। यहाँ पर हमें इस क्वेश्चन के अंदर V का जो मान है वो दे रखा है 300 वोल्ट, E का जो मान है वो हमें दे रखा है 50 वोल्ट प्रति मीटर। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, ये हमारे पास में इसका आंसर आ गया है 6। तो देखिए इसका जो आंसर है वो होगा 6 मीटर, 6 मीटर इसका सॉल्यूशन होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चौथे क्वेश्चन के अंदर हमें 8 सेंटीमीटर तथा 4 सेंटीमीटर त्रिज्या के दो गोलों के विभव समान बता रखे हैं, उन पर आवेशों का अनुपात क्या होगा। देखिए एक बार आप समझ लीजिए, किसी गोले का गोले का विभव, गोले का जो विभव है उसका फॉर्मूला होता है V बराबर के क्यू बट्टे में आर। तो हमारे पास में छोटा गोला है 4 सेंटीमीटर का, छोटे गोले के लिए V1 बराबर हो जाएगा के क्यू वन बट्टे में आर वन. इसी प्रकार से बड़े गोले के लिए, बड़े गोले के लिए V2 जो कि के क्यू टू बट्टे में are to हो जाएगा। हमें इस क्वेश्चन के अंदर बता रखा है कि ये जो V1 और V2 की दो गोले के विभव क्या हैं, समान है, दोनों गोलों के विभव समान है। इट मीन्स V1 बराबर है V2 के। तो हम V1 और V2 दोनों को इक्वल पुट कर देंगे, बराबर पुट कर देंगे। जब इन दोनों को बराबर पुट कर दिया जाए तो हमें देखिए क्या मिलेगा।
यहाँ से आप देखेंगे हम इन दोनों को V1 और V2 दोनों को बराबर पुट कर देते हैं, तो K Q1 बट्टे में R1 बराबर K Q2 बट्टे में R2। तो यहाँ से K से K cancel हो गया। हमें पूछा है उन पर आवेशों का अनुपात, तो Q1 बट्टे में Q2 हमें पूछा है, Q1 बट्टे में Q2 हमें पूछा है। तो यहाँ से इस Q2 तो नीचे आ गया, बराबर में आ गया R1 बट्टे में R2। R1 है हमारे पास में, देखिए R1 एक गोले की त्रिज्या है, चाहे आप छोटा बड़ा ले लीजिए, पहला गोला ले लीजिए इसको, इसको आप ले लीजिए दूसरा, क्लियर। तो पहला गोले की जो रेडियस है वो हमारे पास में है आठ सेंटीमीटर, दूसरे गोले की जो रेडियस है वो है चार सेंटीमीटर। देन यहाँ से हमारे पास में इनका जो रेशियो है वो दो अनुपात एक आ जाएगा। तो इसमें जो इसका सॉल्यूशन होगा वो दो अनुपात एक, बी ऑप्शन इसमें सही होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि एक स्थिर आवेश उत्पन्न करता है। हम स्थिर वैद्युतिकी के अंतर्गत जब आवेशों की प्रॉपर्टीज देखते हैं तो उसमें हमने ये देखा था कि जो स्थिर आवेश है वो केवल विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा, और जब आवेश गतिमान हो जाता है, नियत वेग से गति करता है, तो वो विद्युत क्षेत्र के साथ में चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न करता है। और जब आवेश त्वरित गति करता है, आवेश जब त्वरित गति करता है तो विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न करता है। तो इसमें हमें बता रखा है स्थिर आवेश कौन क्या उत्पन्न करेगा, तो केवल विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। इसमें ए ऑप्शन सही होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छठा क्वेश्चन देखिए, बीस कूलाम आवेश को बिंदु ए से बी तक ले जाने में 0.2 मीटर दूरी के लिए किया गया कार्य अक्स है, तो इन बिंदुओं के मध्य का विभवांतर 0.1 वोल्ट है। तो देखिए विभवांतर का मान है हमें दे रखा है 0.1 वोल्ट। इसके साथ में हम आवेश लेकर जा रहे हैं 20 कूलाम, और हमें ये पूछा है कि किया गया कार्य अक्स है, तो इस कार्य का मान ही हमें ज्ञात करना है। W की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। देखिए कार्य बराबर होता है आवेश इंटू में दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर। जैसे A और B के मध्य का विभवांतर है तो वी ए बी से इसको मैं पुट कर देता हूँ। आप लोग यहाँ पर देखेंगे W मतलब जो अक्स है उसकी वैल्यू क्या होगी, Q का जो मान है Q V A B, ये इसका फॉर्मूला हो गया। तो Q का जो मान है वो है 20, वी ए बी का जो मान है मतलब A और B के मध्य का विभवांतर जो कि 0.1 वोल्ट है। जब इसको हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास में दो आ जाएगा आंसर। तो इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो होगा दो जूल। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं कि किसी आवेशित अचालक गोले के कारण उसके केंद्र पर उसके विभव का मान उसके पृष्ठ की तुलना में कितना गुणा होता है। तो देखिए, केंद्र पर जो विभव होता है वो पृष्ठ पर जो विभव होता है उसका 1.5 गुणा होता है। तो यहाँ पर इनमें से जो ऑप्शन आएगा वो आएगा डेढ़ गुणा। तो इससे सातवें क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन होगा वो आएगा डेढ़ गुणा। फिर हम अगले और अंतिम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आठवां जो क्वेश्चन है वो हमें दे रखा है कि निम्न में से कौन सा तथ्य समविभव पृष्ठ के लिए सत्य नहीं है। तो देखिए, इनमें से पहला ऑप्शन है कि समविभव पृष्ठ हमेशा गोलाकार होता है, तो ये गलत है। ये बिंदुवत आवेश की वजह से, ये जैसे बिंदुवत आवेश है कोई, और इस बिंदुवत आवेश के कारण से तो जो समविभव पृष्ठ होते हैं वो गोलाकार होते हैं। बट जब समांतर विद्युत क्षेत्र होता है तो उसमें समविभव पृष्ठ इस तरीके से होगा। यदि एक समान विद्युत क्षेत्र है तो उसमें इस तरीके का पृष्ठ समविभव पृष्ठ होगा। तो हमेशा गोलाकार हो ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो ये ऑप्शन ही इसमें गलत है, ये सत्य नहीं है। इसके साथ में अन्य भी आप ले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि विद्युत बल रेखाएं पृष्ठ के सर्वथा लंबवत होती, ये सही है। जैसे यहाँ से जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं आप खींचेंगे तो वो समविभव पृष्ठ के सदैव लंबवत होगी। और पृष्ठ के पृष्ठ पर किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर शून्य होता है, ऐसा हमने एक क्वेश्चन भी कर लिया था। ये कथन भी सत्य है, ये कथन भी सत्य है। तो पृष्ठ पर किसी आवेश को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में किया गया कार्य शून्य होता है, क्योंकि W बराबर होता है Q into दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर। तो यहाँ पर दोनों का विभव समान होता है तो कार्य भी कितना होगा, जीरो होगा। तो ये ये समविभव पृष्ठ के लिए सत्य है, ये भी सत्य, ये भी सत्य, तो इसमें ये गलत है, असत्य है, इसलिए इसमें ये ए ऑप्शन आएगा। तो विद्यार्थियों, ये थी आज की हमारी क्विज जो कि समविभव पृष्ठ और विभव पर आधारित थी। धन्यवाद।